देकिन नितीश कुमार जी की जो क्रेडिबिल्टी है वो अब देश में बची नहीं है कॉंग्रेस पाइटी को चाहिए कि पूरे देश में अकेले चुनाव लिणने की तैयारी करें इन बैसाखियों के सहरे इतना बड़ा युद्ध नहीं लड़ा जा सकता है यह सत्ता की जो शत्रंज है यह पलपल रंग बदलती है और मुझे लगता है कि नितीश कुमार इस शत्रंज के बहुत बड़े खिला रही है लेकिन नितीश कुमार जी की जो क्रेडिबिल्टी है वो अब देश में बची नहीं है और उसके लिए वो खुद जिम्मेदार है उनके फैसले ज हरकतों से जेडी यू की जो हरकते हैं जेडी यू के नेताओं की जो बाते हैं उनसे ऐसा लगता है कि जो इंडिया गठवंदन नाम की एक नई उमीद विपक्ष को मिल रही थी उस पर बहुत बड़े संकट के बादल मंड़ा रहे हैं कॉंग्रेस पाइटी को चाहिए कि पूरे देश में अकेले चुनाव लिड़ने की तयारी करें इन बैसाखियों के साहरे इतना बड़ा युद्ध नहीं लड़ा जा सकता है मुझे लगता है कि गंगा में बहुत पानी बेह गया है और अब जो है परिंदा उड़ने को तयार है तो उड़ते परिंदों को कौन बांध पाया है कौन रोख पाया है ये सत्ता की जो शत्रंज है ये पल-पल रंग बदलती है और मुझे लगता है कि नितीश कुमार इस शत्रंज के बहुत बड़े खिलारी है बहुत बड़े मौसम वेग्यानिक है बारिश कब होगी ठंड कब होगी राजनीतिक तुफान कब आएगा ये भाप लेते हैं इसलिए हो सकता है उन्होंने ये सोचा हो कि विपक्ष उन्हें प्रधानमंतरी के पद का कैंडिडेट नहीं बना पा रहा है तो उन्होंने दूसरी रहा पकड़ने का फैसला किया हो लेकिन ये सब कुछ उनके फैसले के बाद साफ होगा इसलिए ने का कि यहां पर एक बड़ा मंदिर उटाचा था इस से पहले मंदिर ने का दावा किया है देखे दावे से कुछ नहीं होता है अदालत के फैसले पर डिपेंड करेगा और भारत एक बहुत बड़ा लोक्तंत है भारत में एक नियाए पालिका है और नियाए अभी जिन्दा है अदालत के फैसले का इंतिजार करना चाहिए तब तक हलकी और तल्ख बयानवाजियों से बचना चाहिए